नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है आप सब कैसे हैं आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे अच्छे से अपनी बागवानी कर रहे होंगे तो हमारे चैनल पर जुनने वाले नई दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद जिनों ने अभी हमारे चैनल सब subscribe कर ले ताकि हम अच्छी जानकारी लेकर आपके सामने आते रहें और दोस्तों हमारे दोस्तों को भाईएं को बहनों को सभी को नवर्ष की बहुत-बहुत शुब कामना है नया साल आपके लिए सभी के लिए मंगल मैं हो और इसी शुब कामना के साथ दोस्तों आज हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं क्योंकि काफी दिनों से काफी हमारे मित्रों की डिमांड थी कि हम ऐसे कुछ पर्मानेंट प्लांट लेकर आएं जो स्मॉल नर् कनीज में और टैरिस पर इतनी जगह नहीं होती है कि वह बहुत जाद़ प्लांट लगा पाएं और इसलिए वह पर्मानेंट प्लांट जादा लगाना चाहते हैं जो हमेशा उनके गार्डन में बने रहें ऐसे प्लांट वह लगाना चाहते हैं तो उसी ध्यान में रखते राइट साइड पर दोस्तों ये नर्शरी पढ़ती है घंचाम नर्शरी इनका कॉंटेक्ट नमबर एडरस हम सभी आपको डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे वहां से आप ये सब देख सकते हैं तो दोस्तों चलते हैं फिर अपनी वीडियो की तरफ तो दोस्तों देखिए सबसे पहले ये है गुडल जो ये लोग कटिंग से ही तयार करते हैं और काफी यहां पर आप देख पाएंगे यहां पर नई नई ये शुट्स निकली हुई है और काफी ब्रांचिस भी निकली हुई है और इसका भी डॉर्मेंसी का टाइम है लेकिन फ बग सभी जो प्लांट हैं वो सभी इसी तरह से वो कर रहे हैं और ये देखे ये मिर्ची गुड़ल है ये देखे ये तो मैंने पहले भी अपनी वीडियो में चामिल किया था और काफी अच्छे सी इन में देखे फ्लारिंग भी हो रही है कईयों में कई सारी बर्ड्स आई और दोस्तों ये है स्पाइडर प्लांट और देखे इसमें नही नही ये इस थाइप से हैं इन को प्रपगेट करके काफी नए फ्लांट बना सकते हैं बैस्ट Criminal है बैस्ट एiatric प्लांट है और इससे अच्छा तो प्लांट दोस्तो हो ही नहीं सकता और इसका रेट आप सुनेंगे तो भी सर्प्राइज हो जाएंगे मात्र दस रुपे में दोस्तो आप इस प्लांट को यहां से ले सकते हैं और दोस्तों ये देखें ये चमेली की बेल है चमेली का जो प्लांट होता है देखें मैं अगर आपको दिखा पाऊं इसमें कितना ये बुशी प्लांट है और यहां से नई शूट्स आई हुई हैं चारो तरफ से इसमें ये देखें ये नई नई आ गई हैं क्योंकि ये काफ अच्छी फ्लारिंग होती है अच्छी प्लारिंग होती है और अच्छा प्लांट नेच है और इस प्लांट को भी दोस्तो आप यहां से 10 रुपे में ले सकते हैं और दोस्तों ये देखिए ये चाइना ओरेंज का प्लांट है और इसकी जो लीवस हैं दोस्तों फल के साथ साथ ही एक नई वेराइटी है जो इनके पास अवलेबल है कटिंग से तयार प्लांट है और अगर मैं आपको दिखा पाऊं तो ये देखिए इसमें छोटे छोटे से ये फ्रूट्स आने शुरू हो गए हैं वैसे ये एकदम से इसकी जो पत्तियां है बहुती खूबसूरत लग रही है मुझे और बिल्कुल सेम ये वेरिगेटेड जो फाइकस है उसकी तरह इसकी जो लीवस है वो है और देख भी पाएंगे आप देखिए पूरा प्लांट काफी हेल्दी सा प्लांट है और दोस्तो इस प्लांट को आप यहां से सिर्फ 20 रुपे में खरीज सकते हैं और दोस्तो ये देखिए ये कुंदा का प्लांट है अभी भी इसका सीजन चल रहा है और देखे कईयों में इसमें ऐसे ये फ्लारिंग आती है खुब बर-बर के फ्लारिंग करता है इसकी भी जस्मिन वेराइटी इसको बोला जाता है और बहुत जादा फ्लारिंग ये करता है हर ब्रांच में देखे पत्तियों के साथ में इसी प्रकार से इसकी भर-बर के फ्लारिंग होती है और इसका भी सीजन भी है दोस्तो और ये लगबग वैसे त यह अच्छी फ्लारिंग करता है यह प्लांट अभी भी अगर मैं आपको दिखा पाऊं तो मेरे गार्डन में बहुत ज्यादा फ्लारिंग चल रही है और बहुत ही अच्छा सा यह प्लांट है है यह एल्दी सा प्लांट है देखिए मातर 20 रुपे में दोस्तों आप इस प्ल हो जाता है दोस्तों लेकिन देखिए यहां पर अगर आप इस प्लांट को लेना चाहते है तो काफी हैल्दी सा प्लांट है अगर मैं आपको पूरा प्लांट यह अगर आप देख पा रहे होंगे तो यह भी बहुत ही अच्छा इंडोर लगता है और बेस्ट प्यूरिफाय को यहां से ले सकते हैं और दोस्तों देखे यह भी बोस्टन फार्ण है बहुती कमिनेट त्रीज में यह प्लांट मिलता है और अगर मैं आपको दिखा पाऊं तो बहुती ज़्यादा बुशी प्लांट है और इसको देखे कितनी नई नई इसमें शूर्ट आई हुई है औ इंगिंग बास्केट में या ग्रिल प्लांटर वगरा में आप किसी में भी इसको लगाएं और यह दोस्तों काफी महंगा प्लांट आता है मैंने खुद इस प्लांट को बहुती महंगा खरीदा था और यह मातर देखे यह यहां पर तीन इंची पोट में लगा हुआ यह प प्लांट इसमें बेबी प्लांट आए हैं देखे यह तो इस टाइप से इसमें लीवच आती रहती हैं यह पूरी और बहुत ही प्यारी सी यह लगती है ग्रीन और दोस्तों इस प्लांट को क्योंकि यह बड़े गमले में हैं तो इसको आप 50 रुपे में यहां से ले सकते है और दोस्तों देखेag, ये भी एक indoor plant होता है, छेमी शेड में भी ये बहुत अच्छा चलता है और इंडोर भी आप इसको लगाएं, तो भी ये बहुत अच्छा लगता है इसमें दो तिन वेराइटी जाती है दोस्तों वेरी गेटेड वेराइटी भी इसकी बहुत ही प्यारी सी लगती है और यह यहां पर आप देख पाएं तो यह देशी वेराइटी है जो टोटली ग्रीन है लेकिन यह बहुत ही प्यारा सा लगता है एक बॉनसाई लुक देता है यह प्लांट और यह छे इंसी पोट में लगा हुवा प्लांट है लेकिन अगर मैं आपको इस प्लांट को दिखाऊं तो देखे कितनी ज़ादा इस में से ब्रांची जाय हुई है आप कटिंग करते जाए एक मैचियोर प्लांट यह बन जाता है और बहुत इस उन्दर यह रुपे में दोस्तों आप इसको यहां से ले सकते हैं बड़ी बड़ी नर्सरी में इस प्लांट का जो रेट होता है काफी हाई होता है और तो यह तो आप सभी जानते ही होंगे लेकिन यहां सिर्फ मातर साथ रुपे में आप इस प्लांट को दोस्तों यहां से ले सकते हैं औ तो यह बच्चे कहों अब सुपा सियविकि नबंड कमेशन नटश्री के आसपास ही पढ़ती है तो उसी में permanent plant आपको दिखाए और rate और plant की जो condition है वो आप जानते ही हैं कि rate बहुत ही अच्छे हैं plant बहुत ही अच्छे हैं तो दोस्तो आप यहां से आकर जो भी आसपास रहते हैं वो दोस्त हमारे आकर यहां से plant खरीच सकते हैं तो दोस्तो आई होप की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आप लोगों के लिए उप्योगी साबित होगी अगर हमारी वीडियो दोस्तो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्यो दोस्तो